नेशनल हाइवे 47 पर बुदवार रात को सिउनी के पास एक बड़ा हाथसा हो गया नेशनल हाइवे पर चल रहे मेंटेनेंस कार्य की वज़े से एक ही दिशा से आवागवन चल रहा था इस दोरान रात को सिउनी की ओर से संत्रा भर कर जा रही मैक्स वाहन क्रमांक एमेच 45 एक्स 36 बीस को सामने से आ रहे ट्रेलर ट्रक क्रमांक ने टक कर मारने के बाद और नियंतरित होकर डिवाइडर तोड़ते वे दूसरी ओर जाहुसा इस दोरान रात को सड़क पर आवागवन बंद हो गया था जिससे की वाहनों की कतारे लग गई पुलिस को पहुंचकर वहां मोर्चा सम्हालना पड़ा थाना प्रभारी राकेश भारती ने पताए कि लगबग दो गंटे की मशक्कत के बाद डिवाइडर में फसे ट्रेलर ट्रक को निकाल कर सीधा खड़ा किया गया जिसके बाद आवागवन सुचारू हो पाया सीवनी के पास नेशनल हाइवे पर एक हपते में यह चोथी बड़ी घटना हुई है सीवनी के ग्रामिडों ने नेशनल हाइवे विभाग से सुरक्षा के साधन बढ़ाने की मांग की है जिससे की आवागवन के दोरान जानमाल का नुपसान कम हो सके